नमस्कार, मेरा नाम है श्रुति झा और आप देख रहे हैं WeJan. पिछले साल अगस्त में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मथुरा में मांस, मछली और शराब पर पाबंदी लगाई गई थी। इसके बाद मथुरा में भगवान श्री कृष्ण जन्म स्थान के आसपास सालों से जो मीट की दुकानें थी उन दुकानों को बंद कर दिया गया था। दरअसल सरकार का कहना था कि आस्था की नगरी होने के कारण श्रद्धालुओं की धार्मिक आस्था को चोट पहुंच सकती है। इसकी वजह से यहां से तीन किलोमीटर दायरे के बाहर मांस मछली की दुकानों को शिफ्ट कर लिया जाए, साथ ही दुकानों के नामों को भी बदल दिया जाए। योगी जी के इस घोषणा के बाद डोसा के नाम से दुकान चलाने वाले आबिद को हिंदू संगठनों ने दुकान का नाम बदलने पर मजबूर कर दिया। इस इलाके से सभी नॉनवेज की दुकानों को बंद करा दिया गया। चूंकि विधानसभा चुनाव है और यह मुद्दा मथुरा में कितना महत्वपूर्ण है यह भी जानना जरूरी है। NDTV के एक रिपोर्ट के मुताबिक एक रेस्टोरेंट के मालिक का कहना है कि इस बदलाव के पीछे कोई आधिकारिक आदेश नहीं था, लेकिन तानाशाही जरूर है। रातों रात पुलिस आती है और आकर जोर जबरदस्ती से नॉनवेज का काम बंद करवा देती है। इसके लिए पहले से कोई चेतावनी या नोटिफिकेशन भी नहीं दिया गया और ना ही कोई समय दिया गया था। हमारे यहाँ जो भी लोग काम, अ, किया करते थे वे करीब करीब सारे ही लोग बेरोजगार हो गए। आस्था का सवाल है तो यहाँ की जगह कहीं और भी दुकान लगाई जा सकती है। यह सवाल पूछने पर एक दुकानदार ने कहा कि जनता क्या खाएगी, जनता क्या पहनेगी, जनता कैसे रहेगी, यह सब तो संविधान में बताया गया है। सबको आज़ादी दी गई है कि वह अपने धर्म का पालन करे, अपनी मर्जी से खाए, अपनी मर्जी से पहने। जब यह सरकार संविधान में दिए गए अधिकारों का हनन कर रही है तो इस सरकार से और क्या उम्मीद की जा सकती है। मथुरा की जनता ने कहा कि हम मंदिर के इतने करीब हैं, हम यहाँ सेवा करते हैं, हमसे बड़ा भक्त आखिर है कौन। अब बात आती है शराब की। शराब की बिक्री मथुरा में कितनी होती है और कितनी संख्या में शराब की बोतलें वहां बिकती है वो तो आप शायद भली भांति जानते ही हैं। आज मेरे एक मित्र हैं, वो बता रही थी सुबह मुझे कि पंद्रह दिन पहले ही मथुरा गई थी, उनके दोस्त भी कुछ थे वहां पर, उन्होंने भी शराब को आसानी से खरीद लिया था। फिर मुझे नहीं पता कि उत्तर प्रदेश सरकार ने शराब पर पाबंदी किस पैमाने में किया है। फिर सवाल उठना तो लाजमी है कि धर्म के आड़ में लोगों के रोजगार को कब तक छीना जाएगा और कब तक जनता अपनी भूख को मिटाने के लिए आवाज उठाती रहेगी। बहरहाल आप इन मुद्दों पर क्या कुछ सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नमस्कार।
ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें WeJan को।